छायावादी कवि जयशंकर प्रसाद उनका, उनके द्वारा लिखित है देवसेना का गीत। देवसेना का गीत प्रसाद के स्कंदगुप्त नाटक से लिया गया है और देवसेना मालवा की राजा बंधु वर्मा की बहन थी। हूणों के आक्रमण से आर्यावर्त में जो संकट आ पड़ा था, उसमें सभी लोगों, लोग वीरगति को प्राप्त हो गए थे और देवसेना राष्ट्र सेवा का व्रत लिए हुए जी रही थी, लेकिन वो मन ही मन में स्कंदगुप्त की उसके मन में चाहत थी। किंतु हुआ क्या कि स्कंदगुप्त मालवा के धन कुबेर की कन्या विजया को विजया को चाहते थे और उन्होंने उसके देवसेना के प्रस्ताव को ठुकरा दिया था। तो जब लेकिन अंतिम समय में क्या होता है कि स्कंदगुप्त देवसेना के आ, आ, के पास आकर के अपना प्रस्ताव रखता है, लेकिन तब तक काफ़ी कुछ बदल चुका होता है। देवसेना एक राष्ट्र सेवा में लग जाती है और वो उसके प्रस्ताव को ठुकरा देती है। तो उसी में ये जो देवसेना का गीत है, उसमें जो अपने अनुभवों में जो अर्जित वेदनामय क्षणों को वो याद कर रही है और इस गीत को गा रही है। तो उसी गीत का आज हम यहाँ पर वाचन करेंगे। आह वेदना मिली विदाई, आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। आह वेदना मिली विदाई, आह वेदना मिली विदाई। छल छल थे संध्या के श्रम कण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण। मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। आह वेदना मिली विदाई, आह वेदना मिली विदाई।
श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, पथिक उनीरी श्रुति में किसने यह विहाग की तान उठाई। आह वेदना मिली विदाई, आह वेदना मिली विदाई। लगी सतृष्ण दीठ थी सबकी, रही बचाए फिरती कब की। मेरी आशा आह बावली, तूने खो दी सकल कमाई। आह वेदना मिली विदाई, आह वेदना मिली विदाई। तूने खो दी सकल कमाई, चढ़ कर मेरे जीवन रथ पर, प्रलय चल रहा अपने पथ पर। मैंने निज दुर्बल पद बल पर, उससे हारी होड़ लगाई। आह वेदना मिली विदाई, आह वेदना मिली विदाई। लौटा लो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हा हा खाती। विश्व न संभलेगी यह मुझसे, इससे मन की लाज गवाई। आह वेदना मिली विदाई, आह वेदना मिली विदाई। ये आपका कविता पाठ हुआ। अब हम इसकी व्याख्या करेंगे। देवसेना का गीत ये जयशंकर प्रसाद के स्कंदगुप्त नाटक से लिया गया है। इसकी आज हम व्याख्या को देखेंगे। आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई।
छल छल थे संध्या के श्रमकण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। तो यहाँ पर जो प्रसंग है, प्रस्तुत काव्यांश पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित कविता देवसेना का गीत से ये लिया गया है। इसके जो कवि हैं छायावादी कविता के प्रमुख आधार स्तंभ जयशंकर प्रसाद हैं और ये गीत है वो स्कंदगुप्त नाटक से लिया गया है। इस गीत में जो देवसेना है वो अपने जीवन के जो पीड़ा के जो क्षण हैं, जो कष्ट के जो क्षण हैं, उनको याद करके इस गीत को गा रही है कि आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। तो यहाँ जो देवसेना का कहना है कि अपने हृदय की जो पीड़ा है, वेदना क्या है, पीड़ा, मिली विदाई, विदा होना मतलब उससे अलग होना, विदाई मिल रही है। मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। मधुकरियाँ जो होती हैं मतलब जो ये मधुमक्खियों का झुंड जो होता है, और आह, आह मतलब एक आह, आह भरना, और यहाँ पर विस्मयादिबोधक चिन्ह भी लगा हुआ है, यहाँ पर विस्मयादिबोधक चिन्ह भी है। तो मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। तो यहाँ पर जो देवसेना का कहना है कि जो आ, मैं इस पीड़ा से जो दूर भी हो रही हूँ, हृदय की जो पीड़ा है उससे मैं अगर दूर भी हो रही हूँ तो यह भी मेरे लिए एक दुर्भाग्य की बात है। मतलब इसमें भी मुझे एक कष्ट हो रहा है। जब यानी किसी को एक पीड़ा से मुक्ति मिलती है तो उसे खुशी होती है, लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ पर जो देवसेना है वो क्यों कह रही है इसमें, क्योंकि वहाँ स्कंदगुप्त के जो विवाह के प्रस्ताव को ठुकराने के बाद देवसेना अपने जीवन के जो कष्ट के जो क्षण हैं उनको याद करते हुए दुखी होकर के वो कहती है कि जो मैं इस वेदना से, इस कष्ट से मुझे जो विदाई मिल रही है, विदाई मिल रही है तो उसमें भी मुझे कष्ट हो रहा है। यह मेरा दुर्भाग्य है कि मैं, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भूख लुटाई। मतलब मेरे जीवन भर जिन भावनाओं को मैंने संचित करके रखा था और उसको मैंने यत्नपूर्वक जो सहज करके रखा था और उसे भीख रूप में मैं लुटाती जा रही हूँ। तो यहाँ पर अब छल छल थे संध्या के श्रमकण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण, मेरी यात्रा पर लेती थी। तो यहाँ पर देवसेना क्या कहना चाहती है कि जो संध्या के जो श्रमकण हैं, जो मतलब परिश्रम करने के बाद जो पसीना आता है, पसीना रूपी जो आंसू हैं, पसीना रूपी जो आंसू हैं, और वो प्रतिक्षण प्रतिपल बह रहे हैं, गिरते जा रहे हैं, मानो मेरी यात्रा पर लेती थी। आगे क्या कहना चाहती है देवसेना कि मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। नीरवता मीन्स खामोशी और अनंत मीन्स ना रुकने वाली, अंतहीन। तो यहाँ देवसेना का कहना है कि जो मानो वह दुख भी प्रकट कर रही है कि मेरी जो यात्रा है, आ, आ, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत का, जो मेरी यात्रा है उस पर जो खामोश रहने वाली शांति जो है, मेरी जीवन यात्रा में एक विचित्र सी एक खामोशी है जो कि ना रुकने वाली शांति सी प्रतीत हो रही है। नीरवता अनंत अंगड़ाई, नीरवता मीन्स खाम खामोशी, अनंत मीन्स ना रुकने वाली अंगड़ाई, उस तरह मतलब देवसेना को प्रतीत हो रहा है। आगे सेकंड स्टेंजा है। श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, पथिक उनीदी श्रुति में किसने यह विहाग की तान सुनाई। तो यहाँ पर जो देवसेना है वो अपने हृदय की विरह की जो पीड़ा है उसको प्रस्तुत करती हुई देवसेना कहती है कि जीवन में मैंने जो स्वप्न देखे थे, देखे गए जो स्वप्न हैं वो थक चुके हैं स्वप्न की मधुमाया में, लेकिन परंतु उनका जो मधुर मोह है अब भी बना हुआ है। श्रमित क्या क्या होता है? श्रमित मीन्स परिश्रम करके थका हुआ, और मधुमाया मीन्स होता है मिठास ली ही ली हुई मोह माया। तो वो क्या कहते हैं, स्वप्न थक गए हैं परंतु उनका जो मधुर मोह है, जो मिठास लिए हुए मोह है, अभी भी बना हुआ है। उनके प्रति जो आसक्ति है अब भी बनी हुई है। तो पथिक उनीदी श्रुति में किसने यह विहाग की तान उठाई। तो यहाँ जो देवसेना कहती है कि इस उनीदी हुई, उनीदी मतलब नींद से जो बोझिल होती है, उगती हुई, ये कौन पथिक है, जो कौन राहगीर है जिसने इस ये, यह विहाग की तान उठाई, ये जो प्रेम की ये तान है किसने उठाई है, किसने सुनाई है। लगी सतृष्ण दीठ थी सबकी, रही बचाए फिरती कब की, मेरी आशा आह बावली, तूने खोदी सकल कमाई।
इसमें देवसेना कहती है कि मेरी तरफ बहुत सी ललचाई नज़रें देख रही थी। तृष्ण, सतृष्ण, सतृष्ण होता है प्यासी नज़रें, ललचाई नज़रें। दीठ, दीठ होता है निगाह, दृष्टि। सबकी जो ललचाई दृष्टि थी, नज़रें थी, वो उनसे मैंने अपने आप को बचा के रखा। रही बचाए फिरती कब की, मैं उसको बचा कर के इधर उधर फिरती रही। मेरी आशा आहा बावली, मेरी आशा आहा बावली। तो यहाँ कहती है कि मेरी जो आशा थी वो कितनी बावली थी, कितनी मूर्ख थी, कितनी बेवकूफ़ थी। और वो अप, अपने आप को ही है ना इस तरह मूर्ख और बावली बताती है कि तूने खो दी सकल कमाई। और इसके द्वारा वो कहना चाहती है कि तू मूर्ख ठहरी और तूने सारी कमाई को लुटा दिया। आगे है, चढ़कर मेरे जीवन रथ पर, प्रलय चल रहा अपने पथ पर, मैंने मैंने निज दुर्बल पद बल पर उससे हारी होड़ लगाई, लौटा लो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हा हा खाती, विश्व न संभलेगी यह मुझसे, इससे मन की लाज गंवाई। तो यहाँ देवसेना कहती है कि चढ़कर मेरे जीवन रथ पर, मतलब जो मेरे जीवन रूपी रथ है उस पर प्रलय चढ़ कर के और अपने रास्ते पर चल रहा है। मैंने निज दुर्बल पद बल पर उससे हारी होड़ लगाई। तो यहाँ देवसेना कहती है कि जो एक होड़ थी, एक प्रतिस्पर्धा थी कि मैं स्कंदगुप्त को शायद उसके प्रेम को मैं पा सकूं, लेकिन मैं उसके प्रेम को पाने में असफल रही। दुर्बल पद बल पर उससे हारी होड़ लगाई, स्कंदगुप्त को प्राप्त कर पाऊं, फिर भी उसके प्रेम को मन में मैंने बसाया। ये देवसेना कहती है कि मैंने उसके प्रेम को मन में बसाया, वही प्यार अब आ, मुझे झकझोर रहा है, मतलब वो मुझे अब अंदर से झकझोर रहा है, वो मुझे अब सहन नहीं हो रहा। आगे है, लौटा लो ये अपनी धाती, मेरी करुणा हा हा खाती। तो यहाँ देवसेना क्या कहती है कि अपनी जो धाती है, धाती मतलब होता है एक अपनी धरोहर, जो प्रेम उसने पाया था उस प्रेम रूपी धरोहर को या अमानत को उसे लौटा लो, क्योंकि मेरी जो करुणा है अब इस समय हा हा खा खाती है, मतलब मैं उससे अब दूर रहना चाहती हूँ, क्योंकि अब मैं समाज सेवा में या राष्ट्र सेवा में लग चुकी हूँ, वो मेरे लिए एक महत्वपूर्ण काम बन चुका है। तो विश्व न संभलेगी ये मुझसे, तो वो स्कंदगुप्त से कहती है कि ये ये अब मुझसे नहीं संभाला जाएगा, अब ये मुझसे सहन नहीं होगा, क्योंकि पहले स्कंदगुप्त ने उसके प्रेम को ठुकराया था और वो अब अब उसके प्रेम को वो नहीं पाना चाहती, वो उसकी धरोहर, प्रेम रूपी जो धरोहर है, जो अमानत है, वो उसे लौटाना चाहती है कि ये अब मुझसे नहीं संभाला जाएगा। इससे मन की लाज गंवाई। अब वो कहती है कि जिसको मैंने औरों की नज़रों से अपने आप को जो स्कंदगुप्त के लिए बचा के रखा था, अब अब ये मुझसे नहीं संभाला जाएगा। इससे मन की लाज बचाई। अब ये जो लाज है, अब मेरी जो ये शर्म है, अब ये जा चुकी है। तो अब यहाँ पर देवसेना ने इस तरह वो स्कंदगुप्त से उसके प्रेम को वो अस्वीकार करती है। पहले वो उसके प्रेम, उससे प्रेम करती थी, लेकिन अंत में जब वो राष्ट्र सेवा में लग जाती है, वो उसके लिए कार्य महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आपको ये इसकी व्याख्या इजीली समझ में आ गई होगी। और इसके आगे जो सेकंड जो जो गीत है कार्नेलिया का गीत, इसकी व्याख्या को आगे आने वाली वीडियो में देखोगे। धन्यवाद।